Supreme Court के पूर्व मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई ने कई आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा है कि एक Lobby काम करती है जो यह जजों पर दबाव डालती है कि उनके हक में फैसला दे। इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एससीबीए के पूर्व सेक्रेटरी KC कौशिक। सर, जो रंजन गोगोई आरोप लगा रहे हैं उस आरोप में कितनी सच्चाई है?
देखिए, जिस तरह के क्या नाम मिस्टर रंजन गोगोई आरोप लगा रहे हैं, उनमें मेरे को नहीं लगता बहुत ज़्यादा सत्यता है। उसके दो तीन मुख्य कारण हैं। पहला मुख्य कारण है, हम सबको इसकी जानकारी में है कि हमारे जो सर्वोच्च न्यायालय है उसको रात को 12 बजे खोला गया था और एक, एक हिंदुस्तान के बड़े पॉलिटिशियन रात को वहाँ बैठकर चाय पिलाई गई थी। Point number one. Point number two, आपको ध्यान होगा यही, यही जज साहब थे जिन्होंने जिन्होंने हिंदुस्तान की न्यायपालिका में पहली बार एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें ये लोग नंबर, ये नंबर टू थे। नंबर तीन, यदि इस तरह की कोई बात है कि सुप्रीम कोर्ट में न्याय, न्याय एक पर्टिकुलर, पर्टिकुलर तरीके से देने चाहिए, कोई दबाव पड़ता है, तो उसके लिए जब ये CJI समय रहे हैं, उन्होंने वो नाम उस टाइम क्यों नहीं उजागर किए, उन नामों को ये आज क्यों नहीं उजागर कर रहे हैं? ये कहना बड़ा आसान है कि साहब दबाव रहता है। दबाव यदि रहता है तो आप क्या, आप भूतपूर्व CJI हैं, आपने, आप जिस समय CJI थे ना तो आपने उस समय को कार्रवाई की, ना ही आप आज कार्रवाई कर रहे हैं। आप ये कह रहे हैं, इस तरह के आरोप लगा रहे हैं, लेकिन पब्लिक एट लार्ज ये जानना चाहती है, इनकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है, चूँकि ये भारतवर्ष के भूतपूर्व CJI रहे हैं और आप कल इन्होंने, कल इन्होंने राज्यसभा में as a member of parliament oath ले ली है, इनकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है उन नामों को उजागर करें, वरना उनको ऐसा स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए था। उनको भी उजागर करें जो इस तरह का दबाव डालते हैं, उनके नाम भी उजागर करें। यदि इस तरह के कोई न्यायाधीश रहे हैं जिन्होंने दबाव आकर फैसले दिए हैं या देने की स्थिति में या आगे जा-, आगे आने वाले समय में देंगे।
सर, आपको नहीं लगता कि इस तरीके के बयान दे करके वो एक तरीके से जो सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं उन पर भी उन्होंने उंगलियां उठा दी हैं?
देखिए, ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है कि हमारे भारतवर्ष के पूर्व न्यायाधीश यदि इस तरह के, इस तरह के वो आरोप लगा रहे हैं और वो उस पर ना तो उन्होंने, ना तो उन्होंने मुख्य न्यायाधीश होने के नाते उस समय कार्रवाई की, ना ही उन, उस उन लोगों के नाम वो आज बात, बात बताने के लिए तैयार हैं, तो ऐसा माना जाएगा वो अपने, अपने अपने पक्ष में, पक्ष, अपने पक्ष में या अपना पेश रखने के चक्कर में ये सब बातें कह रहे हैं।
तो ऐसा लग रहा है कि वो अपने सफाई में इस तरीके की बातें कर रहे हैं और इन्होंने यह भी कहा कि अगर इस तरीके की बातें हैं तो जब वो मुख्य न्यायाधीश थे उस समय ही नामों को सार्वजनिक किया जाना चाहिए था। कैमरा पर्सन अनिवार्य के साथ गोपाल कृष्ण, Swaraj Express, दिल्ली।